Hello everyone, welcome you all. Good morning again by the side of lokesh sir, unlimited study zone. और अब हमारा फिजिक्स का भाई सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट, सबसे बड़ा पार्ट, सबसे बड़ा चैप्टर, सबसे बड़ी यूनिट, ठीक है ना, और कहना चाहिए सबसे खतरनाक यूनिट स्टार्ट हो रही है। आप बाकी चीज़ों को रट सकते हो, मगर अब जो चीज़ आने वाली है उसको आप रट नहीं सकते हो। और बहुत कनेक्टेड है बच्चों, बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है। और इसमें कुछ एजम्पशन है। क्या है बेटा? एजम्पशन मतलब ऐसा मानना पड़ेगा, ऐसा मानना पड़ेगा। उनके पीछे बहुत लंबी बड़ी कहानी है, लंबे एक्सपेरिमेंट हैं। तो मैं कुछ चीज़ों में कहूँगा कि ऐसा होता है तो आपको उसको कहीं पर स्वीकार भी करना पड़ेगा, क्योंकि उनके डेरिवेशन अभी तक हमारी क्लास में उपलब्ध नहीं है। उनके डेरिवेशन अभी तक हमारी क्लास में उपलब्ध नहीं है, ठीक है। तो कुछ चीज़ों को मानना पड़ेगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए इस चैप्टर में एक टर्म आएगा कि अगर थीटा बहुत छोटा है, थीटा बहुत क्या है? छोटा, तो बच्चों sine theta near about theta, sine theta approximated to theta. अगर थीटा यानी कोण बहुत छोटा है, इसका मतलब जो साइन थीटा है उसे आप थीटा के अप्रॉक्स मान सकते हैं। किसके अप्रॉक्स मान सकते हैं? थीटा के अप्रॉक्स। समझ में आया कि नहीं आया? अगर टेन थीटा भी बहुत, थीटा बहुत छोटा है तो टेन थीटा किसके इक्वल हो जाएगा? थीटा के इक्वल। आया ना? एक चीज और, जैसे ये देखिए एक त्रिभुज है, ये कोण क्या है? थीटा है, हाँ या ना? ये कोण आपके पास में थीटा है, तो टेन थीटा, इस कोण के लिए टेन थीटा बराबर, ये देखो ये किसका काम कर रहा है? चाप का। कर रहा है कि नहीं कर रहा है? कर रहा है कि नहीं कर रहा? और ये या ये किसका काम कर रहा है? त्रिज्या का। किसका काम कर रहा है? कर रहा है कि नहीं कर रहा? और आप इस चीज को समझो कि अगर ये थीटा बहुत कम हो, थीटा ये क्या हो? बहुत कम, ये देखो ये इतना हो गया और छोटा कर दिया, बोलो तो ये लंबाई और ये लंबाई लगभग बराबर है कि नहीं है? बराबर है ना? तो थीटा जो हो जाएगा बेटा केवल कितना हो जाएगा? ये चाप एल और अपॉन में कितना? आर। समझ में आया? तो थीटा बराबर एल अपॉन आर, तो टेन थीटा, तो थीटा बराबर एल अपॉन आर. और यदि यहां से देखो तो टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, लंब क्या है, आधार क्या है, हाँ या ना? तो मतलब जो थीटा है वही टेन थीटा है, जो थीटा है वही टेन थीटा है, मतलब टेन थीटा किसके समतुल्य होगा? थीटा के। साइन थीटा किसके समतुल्य होगा? थीटा के। समझ में आया? साइन थीटा जो होगा वो थीटा के समतुल्य होगा, ठीक है। और थीटा अगर बहुत छोटा है, थीटा अगर बहुत छोटा है, theta is very very small, यानी थीटा टेंडिंग टू ज़ीरो, ना के बराबर, बहुत स्मॉल है, मतलब थीटा टेंडिंग टू ज़ीरो, अग्रसर कर रहा है किसकी तरफ? ज़ीरो की तरफ। अगर तुम बहुत छोटे हो तो किसकी तरफ तुम जाओगे? ज़ीरो की तरफ। तो अगर थीटा बहुत स्मॉल है तो इसका मतलब क्या होगा भैया? अगर थीटा बहुत स्मॉल है तो कॉस थीटा, क्या लिखा है मैंने? Cos theta tending to one, cos theta tending to one. तो भैया सामान्य जानकारी लिख लीजिए जल्दी से, चैप्टर के शुरुआत में ये इस चैप्टर के पक्ष में है सामान्य जानकारी, एक प्रकार से ये सामान्य जानकारी है, नोट कर लीजिए इसको। आगे बढ़ते हैं, आज तो चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, आप चैप्टर के अंदर चलते हैं। तो ये तो मैंने थोड़ा सा बता दिया कि इस चैप्टर में आपको बहुत अलर्ट रहना ही है, ओके। और साथ ही साथ कुछ एजम्पशन, कुछ कंसीडरेशन, कुछ मान्यताएँ हैं, कुछ परंपराएँ हैं, उनको लेकर के चलना है कि हाँ भैया वो होता है तो होता है। मैंने थोड़ी चीज़ें यहाँ पे बताने की कोशिश करी है, और भी सब चीज़ों के प्रूफ हैं, हल हैं, परंतु इतने सारे हो जाते हैं कि उनको याद करना पड़ता है कई बार। तो जहाँ पर आएगा मैं बता दूँगा, एक दो पॉइंट है उनको आपको याद करना पड़ेगा, तो उनको देख लीजिएगा, है ना, इतने भी नहीं है। चलिए तो भैया हम स्टार्ट क्या कर रहे हैं? प्रकाशिकी। क्या कर रहे हैं बेटा? प्रकाशिकी। प्रकाशिकी को इंग्लिश में ऑप्टिक्स बोलते हैं। प्रकाशिकी को इंग्लिश में ऑप्टिक्स बोलते हैं। आप किसी भी विद्यार्थी से पूछेंगे जो सीनियर हैं कि भाई सबसे टफ क्या थी, तो बोलेंगे भैया ऑप्टिक्स से संभल के रहना, ऑप्टिक्स बहुत टफ थी, ठीक है ना। ऑप्टिक्स में बेटा दो पार्ट हैं, मैंने पहले भी बताया था बेटा। एक प्रकाशिकी मतलब प्रकाश का अध्ययन, प्रकाश का, प्रकाश का सबसे पहले तरंग स्वरूप, कौन सा स्वरूप है बेटा? तरंग स्वरूप, प्रकाश के तरंग स्वरूप का अध्ययन। अब जब प्रकाश के तरंग स्वरूप के अध्ययन के बारे में बात करते हैं तो आप पूरी तरंग का अध्ययन करते हैं कि प्रकाश की तरंग कैसे चल रही है। और सबको सबको पता है कि जो प्रकाशीय तरंग है उसमें तीन पार्ट होते हैं, अवरक्त, दृश्य और पराबैंगनी, हाँ या ना? तीन पार्ट होते हैं, कुछ ना कुछ आवृत्ति होती है, कुछ ना कुछ तरंग दैर्ध्य होती है। आवृत्ति तरंग दैर्ध्य पर चर्चा कर चुके हैं, बड़े टॉपिक हैं, दोबारा नहीं बताया जा सकता है। तो प्रकाश के वेग सी से तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड से तरंग क्या होती है, चलती है।
तो वो इस चैप्टर में हम प्रकाश के तरंग स्वरूप की बात करेंगे कि प्रकाश तरंग के रूप में कैसे आगे बढ़ता है। क्या होता है जब दो तरंगे आपस में टकराती हैं? जब दो तरंगे आपस में टकराती हैं, टकराएँगी, किस तरीके से टकराएँगी? हम और तुम सो दोनों एक साथ सुर में गाना गा रहे हैं, हम और तुम आउट ऑफ द सुर गाना गा रहे हैं, तुम आगे गा रहे हो, मैं पीछे गा रहा हूँ। विद्यालय में देखा होगा आपने, राष्ट्रगान की एक पार्टी अलग चलती है, दूसरी पार्टी अलग चलती है, एक कांस्टेंट फेज डिफरेंस बना रहता है। इनका जब पहला जया हे होता है तब इनका तीसरा जया हे हो जाता है ना। ये क्या बताता है? ये बताता है कालांतर। क्या बताता है? कालांतर। और जब समय में अंतर है तो रास्ते में अंतर होगा। जिसका समय अलग अलग है उसके रास्ते मतलब उसके चलने में अंतर कुछ ना कुछ होगा। तो खैर उसको कालांतर से समझेंगे, वो एक बड़ी स्टडी है। तो देखा जाए तो तरंग स्वरूप देखा जाए तो पहले पढ़ना चाहिए, मगर डिफिकल्ट है। क्या है? डिफिकल्ट है, इसलिए इसको मैं बाद में पढ़ाऊँगा और हर कोई बाद में पढ़ाता है। तो तरंग स्वरूप अपन बाद में पढ़ेंगे बेटा। इस पार्ट को बोलते हैं वेव ऑप्टिक्स। कौन सी ऑप्टिक्स? Wave optics. भैया वेव ऑप्टिक्स कब तक लगती है? वेव ऑप्टिक्स कब तक समझ में आती है? सवाल है कि तरंग प्रकृति जो है लाइट की, लाइट का तरंग स्वरूप कब तक प्रासंगिक होता है? हिंदी में एक वर्ड होता है प्रासंगिक और एक वर्ड होता है अप्रासंगिक। जैसे आज खेल दिवस है, कौन सा दिवस है? खेल दिवस, ठीक है ना। और आज खेल दिवस है और आज के दिन मैं भारतीय थल सेना दिवस की बात करूँ तो आज के दिन थल सेना दिवस की बात करना अप्रासंगिक है। क्या है? अप्रासंगिक है, ठीक है ना। हाँ, तो इसी तरीके से वेव ऑप्टिक्स का केस कब प्रासंगिक होता है बेटा? वेव ऑप्टिक्स का केस तब प्रासंगिक होता है जब कण का आकार बहुत छोटा हो। कण का आकार क्या हो? बहुत छोटा हो, और तरंग का आकार जो है, कण का आकार छोटा हो और तरंग का जो आकार है वो उससे भी छोटा हो। तरंग का आकार उससे भी, तरंग का आकार मतलब एक तरंग की लंबाई बोले तो तरंग दैर्ध्य, एक तरंग की लंबाई मतलब, तो फिलहाल मतलब कुल मिला के कण बड़ा और तरंग छोटी। उल्टा बोल गया मैं, कण छोटा और तरंग बड़ी, कण छोटा और तरंग बड़ी, मतलब कण बहुत छोटा होगा। कण क्या होगा? बहुत छोटा। जैसे ये मान लो ये सुई की नोक है, क्या है ये? सुई की नोक है। मुझे ऐसे याद रहता है कि कण छोटा की तरंग छोटी। ये सुई की क्या है? नोक है, हाँ या ना? और यहाँ से लाइट चली। सर आप तो तरंग पकड़ पढ़ा रहे थे, आप तो ये लाइट बना रहे हैं, किरण बना रहे हैं, बना रहा हूँ। ये लाइट चली, बोलो हाँ। अब भैया ये लाइट चली और साथ में तरंग भी आ रही कि नहीं आ रही? बोलो हाँ। अब ईमानदारी से रूल ये होता है कि लाइट के जिस रास्ते पर, लाइट के जिस रास्ते पर व्यवधान आ जाए, लाइट वहाँ पर इंटर नहीं कर पाती। तुम्हें इधर से दिख रहा है? तो वहाँ बैठ जाओ आराम से, ले जाओ भाई, बाहुबली चला गया, जाओ जाओ आराम से बैठो बेटा, ठीक है। तो भैया रूल ये होता है कि लाइट अगर किसी रास्ते से जा रही है और उसके रास्ते में व्यवधान आ जाए तो वो रास्ता व्यवधान जहाँ पे आ, जैसे ये मेरा हाथ दिख रहा है, तो क्या यहाँ की लाइट आर पार जा पाएगी? मगर मैं जब आपको पढ़ाऊँगा प्रकाश का विवर्तन, क्या पढ़ाऊँगा? विवर्तन। लाइट जो होती है, लाइट को देखो ईमानदारी से कहाँ नहीं आना चाहिए, ये एरिया में नहीं आना चाहिए, इसके नीचे, इसके नीचे नहीं आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ये सामने ये खड़ा हुआ है। मगर लाइट जो होगी ना वो यहाँ तक घुस पड़ेगी, इतने एरिया में लाइट घुस पड़ेगी, हाँ या ना? इसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? अतिक्रमण। क्या बोलते हैं? अतिक्रमण, हाँ या ना? सबने अतिक्रमण किया हुआ है यहाँ पर, सब लोग जानते हो। अपने घर की डेहरी सबने आगे बढ़ा रखी है। शासन ने कहा है रोड के 25 फीट आगे मत बनाना, आपने 15 फीट छेक रखा है, जब आएगा तो देखेंगे, हाँ या ना? मतलब नॉन परमिटेड एरिया में भी आपने अपनी बाउंड्री जमा रखी है, हाँ या ना? मतलब किरण व्यवहार से ये संभव नहीं है, किरण व्यवहार से ये संभव नहीं है। ये कौन से व्यवहार से संभव है? तरंग व्यवहार से। किस व्यवहार से? तो भैया जब मैं आपको तरंग व्यवहार पढ़ाऊँगा तब मैं बताऊँगा कि जब कण का साइज छोटा हो, कण का साइज छोटा हो और तरंग का साइज, सही बोल रहे हो कि गलत बोल रहे हो?
कण का साइज छोटा
और तरंग का साइज और छोटा हो,
तरंग का साइज और छोटा।
हाँ, कण से भी, ए, एक मिनट, जब तरंग, कण का साइज छोटा हो तरंग का साइज बड़ा हो, तरंग का साइज क्या हो? बड़ा हो, तब भैया आपको वेव ऑप्टिक्स प्रासंगिक होगी। क्या होगी? वेव ऑप्टिक्स। समझ में आ गया है ना? तो कण छोटा और तरंग बड़ी, कण क्या रहेगा? छोटा, और तरंग क्या रहेगी? बड़ी, बस। तो उस समय आपको वेव ऑप्टिक्स देखने को मिलेगी, बिल्कुल फुल फ्लैश एकदम आपको वेव ऑप्टिक्स देखने को मिलेगी। समझ में आया? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? इसलिए वेव ऑप्टिक्स के जितने प्रयोग होते हैं बेटा, उसमें एक बहुत ही छोटे छिद्र नैरो होल का उपयोग किया जाता है, जिसे बोलते हैं हिंदी में झिरी। क्या बोलते हैं? झिरी। इंग्लिश में बोलते हैं स्लिट। क्या बोलते हैं इंग्लिश में? और हिंदी में बोलते हैं झिरी। अब बोले झिरी क्या है? यहाँ पर कमरे में एक कार्टून लगा दो या एक कार्टून ले लो, उसके अंदर बल्ब लगा दो। क्या लगा दो? बाहर से टोटली बंद, पैक, हाँ या ना?
बाहर से टोटली पैक। क्लियर हुआ? टोटली पैक, टेप वेप लगा दिया, अंदर बल्ब जला दिया। क्या बाहर कोई लाइट आएगी? नहीं आएगी। बाहर कोई लाइट आएगी? अब उसमें एक पिन लेना, बिल्कुल छोटी सी, जितनी छोटी पिन कर सको, कुछ जैसे हमारे स्याही वाले डिब्बी में मारते हो पुच्छ, हाँ या ना, छोटी सी पिन लेकर के मार के अलग कर दो, कर दिए। अब कमरे में बुझा दो लाइट, बत्तियाँ बुझा दो, बुझ गई बत्तियाँ। अब हाथ में लेकर के उस कार्टून को दीवार की तरफ लेकर के देखना कि एक पॉइंट बनेगा कि गोले कलर का एक थोड़ा सा स्पॉट बनेगा। बोलो भैया क्या बनेगा? एक पॉइंट बनेगा। अरे लाइट निकलेगी तो पॉइंट बनेगा, उसमें सीधा लेजर लाइट जैसा, या हल्का सा स्पॉट बनेगा? हल्का सा स्पॉट बनेगा, मतलब लाइट आजू बाजू भी फैली है, हाँ या ना? लाइट आजू बाजू भी फैली है। तो यहाँ से लाइट के तरंग बिहेवियर का पता चल रहा है। कौन से बिहेवियर का? आई बात समझ में? क्योंकि भैया किरण क क क क क किरण, जो किरण होती है वो सीधे रास्ते में गमन करती है। किस रास्ते में? सीधे रास्ते में। समझ में आया? क्योंकि किरण का नाम है रे। क्या नाम है? ऊर्जा के संचरण की दिशा को किरण कहते हैं। समझ गए ना? ऊर्जा के संचरण की दिशा को क्या कहते हैं? किरण कहते हैं। और मैंने बताया था कि अगर आप प्रकाशिक स्रोत ये, तो ये जो कहलाती है, कहलाती है वेव। क्या? ओ रे, क्या कहलाती है? रे। क्या कहलाती है? रे। और ये जो भौरे बन रहे हैं इनको बोलते हैं वेव। क्या बोलते हैं? आई बात समझ में बच्चों? तो ये था वेव ऑप्टिक्स। क्या था ये? हाँ, वेव ऑप्टिक्स मतलब कण छोटा, तरंग। अब आ जाओ, अब आते हैं, बात करते हैं तरंग स्वरूप की, तो बात हो गई है। अब यहाँ पर जब तक कण छोटा था तब तक तो ठीक है, तब तक क्या देखने को मिली? वेव ऑप्टिक्स। क्या देखने को मिली? यानी तरंग प्रकृति। जैसे कण बड़ा हुआ, कण क्या हुआ? बड़ा। कण बड़ा हो गया और तरंग क्या हो गई? छोटी। कण बड़ा होकर के प्रकाशिक मिरर बन गया। क्या बन गया? मिरर। यानी छोटा सा ही मिरर का टुकड़ा ही बहुत बड़ा दिखा रहा हूँ मैं आपको। मिरर यानी कि दर्पण। क्या बन गया? अब यदि लाइट टकराएगी, अब यदि लाइट क्या होगी? टकराएगी। अब इसका कण बहुत बड़ा है लाइट की साइज से, हाँ या ना? मतलब तरंग आ रही है और तरंग टकराएगी। तरंग आ तो रही है मगर उसको लेकर के आने वाली ऊर्जा है प्रकाश की किरण, प्रकाश की, तो ये, ये परावर्तित हो जाएगी या अपवर्तित हो जाएगी। मतलब पहले लाइट प्रसारित हो रही थी और आप उसको रेखीय, आप उसका रेखीय पथ नहीं देख पा रहे थे, लाइट यहाँ भी घुस गई, हाँ या ना?
मगर आपको यहाँ पर कैसा पथ देखने को मिलेगा? रेखीय पथ। कब? जब कण हो और तरंग हो छोटी। समझ गए ना? मतलब तरंग प्रकाशिकी जहाँ पर खत्म होती है, किरण प्रकाशिकी वहाँ पर शुरू होती है। इसलिए लाइन लिखी हुई है आपकी किताब में कि किरण प्रकाशिकी तरंग प्रकाशिकी की सीमांत अवस्था है। कौन सी अवस्था? सीमा धन अंत, जहाँ पर सीमा अंत हो गई, सीमा जहाँ पर खत्म हो गई, कण बड़ा हो गया, तरंग क्या हो गई? छोटी हो गई। समझ में आया? तो वहाँ पर कौन सी प्रकाशिकी चरित्रार्थ होगी, कौन सी प्रकाशिकी प्रासंगिक होगी? किरण प्रकाशिकी। और किरण प्रकाशिकी में आपको तरंग इधर उधर नहीं भगेगी, तो आपको सीधे सीधे तरंग का अध्ययन बिल्कुल नहीं करना है, आपको तरंग के रास्ते का अध्ययन करना है। तरंग के रास्ते का, ये रास्ता जाना कहां से था, पहुंचे कहां तक, चलने के स्टाइल का अध्ययन नहीं करना है सांप के, चला कहां से गया कहां तक, उस रास्ते का सीधे अध्ययन करना है। संचरण की दिशा का अध्ययन करना है। संचरण की, संचरण की दिशा को कहते हैं किरण। क्या कहते हैं? तो भैया ये चैप्टर उस समय प्रासंगिक होगा, ये कहलाएगा किरण प्रकाशिकी। समझ में आया? किरण प्रकाशिकी। अब इसके बाद आएगा तीसरा पॉइंट, ये ऑप्टिक्स हो गई। प्रकाश के बिहेवियर में देखा गया कि प्रकाश का तरंग स्वरूप है, तरंग स्वरूप का ही सीमांत केस क्या बन गया भैया? किरण प्रकाशिकी। मगर प्रकाश का एक और स्वरूप देखा जिसकी खोज की थी किसने? सबसे पहले जिसके बारे में बात की थी किसने? न्यूटन ने। किसने बात की थी? न्यूटन ने। सोलहवीं शताब्दी में बोला था प्रकाश कण का रूप है। किसका रूप है? 1600 कुछ के आसपास प्रकाश ने बोला प्रकाश कण का रूप है। 200 साल तक कोई हिम्मत नहीं कर पाया न्यूटन के बात को चैलेंज करने की। एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था हाइगन। क्या नाम था? हाइगन। क्रिश्चियन ह्यूजेंस बोलते हैं उसको, या हिंदी में बोलते हैं क्रिश्चियन हाइगन्स। उन्होंने चैलेंज किया, लोगों ने बड़ा मजाक उड़ाया हाइगन का। हाइगन ने बोला नहीं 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 नहीं, जो प्रकाश है वो कण नहीं है, प्रकाश कण। न्यूटन ने कहा अच्छा, प्रकाश कण ना होता तो प्रकाश का परावर्तन कैसे होता? क्योंकि तुम किसी सतह में बॉल को मारते हो तो बॉल लौट करके कहां आती है? वापस। और न्यूटन जो थे वो तो मैकेनिक्स के बाप थे, बोलो हाँ। खून में संवेग, वेग और वेलोसिटी त्वरण ही दौड़ता था उनके मन में, हाँ या ना? तो वो मैकेनिक्स की नज़र से हर चीज़ को देखते थे तो उन्होंने कहा प्रकाश कर्ण है, प्रकाश जो है कण प्रकृति का है, क्योंकि प्रकाश परावर्तन देता है। क्या देता है? परावर्तन देता है। प्रकाश अपवर्तन देता है। इसलिए न्यूटन ने कहा कि भैया प्रकाश जो है कण है।
सर अभी आपने बोला बॉल गई वापस अपवर्तन कैसा होता है?
हाँ वापस आएगी, वही बताएँगे ना अभी। अपवर्तन तरंगों का जैसे अपवर्तन होता है, साउंड वेव का जैसे अपवर्तन होता है। बॉल के रूप में यह बताऊँगा कि मान लीजिए ये बॉल है, आपने इसको पानी वाली सतह में मारा है। किसमें मारा है? पानी की। यहाँ से बॉल आती, गोली मारते देखे होगे पिक्चरों में, ढुई, हाँ या ना? गोली जाती है वेग से, फिर स्लो हो जाती है, हाँ या ना? हाँ या ना? तो भैया प्रकाश, what is, what is अपवर्तन? अपवर्तन क्या है? एक माध्यम से जब प्रकाश दूसरे माध्यम में जाता है तो अपनी चाल बदल लेता है। क्या कर लेता है? अपनी चाल बदल लेता है। बोलो भैया, अपनी चाल बदल लेता है। रास्ता भी बदलता है, चाल भी बदलता है। तो चाल बदलने वाली परिभाषा को भी क्या बोलते हैं? अपवर्तन। क्या बोलते हैं? अपवर्तन। दसवीं क्लास में आपने पढ़ा है, पहले माध्यम में वेग कितना होता है? We one. दूसरे माध्यम में वेग कितना होता है? We to. देखा होगा किताब में बना रहता है।
जैसे कोई किरण पहले निर्वात से आई निर्वात से आई प्रकाश की चाल माध्यम में हुई कम हो गई अब बाहर जाएगी तो तेज हो जाएगी।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल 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 होगी, हंड्रेड परसेंट वही आने वाला है। प्रकाश का वेग बढ़ेगा और घटेगा, केवल निर्वात में फिक्स रहता है तीन गुणे दस की पावर आठ। समझ में आया? निर्वात में प्रकाश की चाल फिक्स रहती है, माध्यम जितना गाढ़ा करते जाओगे प्रकाश की चाल उतनी कम होती जाएगी। समझ में आया? प्रकाश की चाल उतनी कम होती जाएगी। आओ देखते हैं। तो भैया ये कह दिया है न्यूटन साहब ने कि नहीं नहीं, प्रकाश तो कण प्रकृति है। हाइगन्स उड़ गए न्यूटन के धुएँ में। 200 साल बाद एक साइंटिस्ट और आए जिनका नाम है थॉमस यंग। क्या नाम है? यंग का प्रयोग जो था वही वेव ऑप्टिक्स का एक पुख्ता प्रमाण बना, बहुत गजब वाला प्रमाण बना। यंग ने बिल्कुल तरीके से साबित कर दिया कि जो लाइट है वो कण प्रकृति की नहीं है, वो किस प्रकृति की है? तरंग प्रकृति की है। किसकी है? तरंग प्रकृति की। तब तक हाइगन्स साहब चल बसे थे। लोगों को लगा हाइगन्स कितना सही बोल के गया था, हम लोगों ने सुना नहीं, हम लोगों ने सुना नहीं। एक को हमने इतना बड़ा खलीफा मान लिया कि दूसरे साइंटिस्ट को हमने नकार दिया। समझ में आया? हाइगन्स चले गए, कौन आए? थॉमस यंग आए। थॉमस यंग ने एक बड़ा ही खतरनाक प्रयोग करके दिया।
तरंगों को भिड़ाया। तरंगों को, दो तरंगों को भिड़ाने को बोलते हैं तरंगों का अध्यारोपण। क्या कहलाते हैं? और, और थॉमस यंग ने दिखाया कि तरंगों, तरंगे लड़ती हैं और तरंगों की एक विशेष प्रकृति जो आप क्लास इलेवेंथ में छोड़ करके आ गए हैं कोरोना की कृपा से, जिसका नाम है तरंगों का अध्यारोपण में होता है, तरंगों का अध्यारोपण में होता है एक सिद्धांत बोला जाता है व्यतिकरण। क्या कहलाता है? व्यतिकरण। क्या बोला जाता है? व्यतिकरण। मतलब प्रकाश प्लस प्रकाश इक्वल टू अंधेरा। सोचो मन में, light plus light equal to अंधेरा, light plus light equal to अंधेरा। जैसे इस चीज की पुष्टि करी थॉमस यंग ने, हाहाकार मच गया कि light plus light equal to अंधेरा है ना। हाँ, अभी देखना होगा, सब कुछ होगा। तो वहां से साबित हो गया कि लाइट कौन सी प्रकृति है? तरंग प्रकृति है। समझ में आया? अब एक और था भैया, एक और प्रयोग था जिसका नाम है प्रकाश विद्युत प्रभाव। क्या नाम है? प्रकाश विद्युत प्रभाव एक ऐसा प्रभाव था जो एक सतह पर लाइट आया, लाइट आई और उस सतह का इलेक्ट्रॉन कूद करके कहां चला गया? बाहर। उस सतह का इलेक्ट्रॉन कूद करके क्या चला गया? बाहर। बोलो हाँ। किसी सोते हुए को उसके घर से निकाल फेंकना है तो पहलवान की जरूरत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? पड़ेगी ना। मतलब फिर से प्रश्न उठा कि तरंग के अंदर तो कोई द्रव्यमान होता नहीं है, तरंग के अंदर कोई द्रव्यमान, और किसी फुटबॉल को पैर मार के बाहर फेंकना है तो जोरदार किक की जरूरत तो पड़ेगी। तो भैया कोई ना कोई किक मारने वाला तो होगा। तो फिर से यहां पर मैक्स प्लांक ने थ्योरी दे दी। क्या नाम थे? मैक्स प्लांक। न्यूटन साहब के फिर से फेवर में आए और मैक्स प्लांक ने कहा कण प्रकृति भी होती है। क्या होती है? कण प्रकृति। समझ गए ना? और उनके सपोर्ट में खड़े हो गए हमारी विरासत के सबसे बड़े धनी अल्बर्ट आइंस्टाइन। कौन खड़े हो गए? अल्बर्ट आइंस्टाइन। 19वीं शताब्दी की बात है। और प्रकाश विद्युत प्रभाव का कि जब तरंग आएगी तो ये दूसरा इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा सतह से। समझ में आया? और जिससे आपके फोटो सेल काम करते हैं आजकल, जो छत में लगाते हैं सोलर वगैरह, वो कहीं ना कहीं उसी का चमत्कार है। समझ गए ना? इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, कैपेसिटर चार्ज होता है, बत्ती जलती है रात को। हाँ या ना? चार्ज करते नहीं करते हैं? हाँ। तो भैया वहां से अल्बर्ट आइंस्टाइन ने प्रकाश विद्युत प्रभाव का प्रायोगिक स्पष्टीकरण किया, प्रायोगिक प्रदर्शन किया, उसके लिए उनको नोबेल प्राइज भी मिला। तो यहां पर कण प्रकृति के बारे में बात हो गई और फिर दोनों में हो गई द्वंद्व लड़ाई कि भाई हम तरंग प्रकृति वाले हैं, तुम कण प्रकृति वाले हो, दोनों एक साथ कैसे हो सकते हैं? समझ गए? तो फिर आते हैं हाइजेनबर्ग। कौन आते हैं? हाइजेनबर्ग। बोले अरे लड़ो मत, लड़ो मत। जहाँ पर तरंग प्रकृति चरित्रार्थ होगी, वहाँ पर कण प्रकृति चरित्रार्थ नहीं होगी। और जहाँ पर कण प्रकृति होगी, वहाँ पर तरंग प्रकृति गंगाधर ही शक्तिमान है। और शक्तिमान ही गंगाधर है। देखा शक्तिमान? नहीं देखा। <laughs> ये वही है। तो जब तरंग है तो कण नहीं है, जब कण है तो तरंग नहीं है। समझ गए ना? फिर भैया हाइजेनबर्ग का वो जो अनिश्चितता का नियम आपने देखा होगा, बड़ा खतरनाक सा बुक में लिखा हुआ कि delta P into delta X greater than H upon four pi. हाँ या ना? मतलब अगर आप दोनों की कमियों की बात कर रहे हैं एक साथ, मोमेंटम, कण प्रकृति, विस्थापन, तरंग प्रकृति, दोनों की कमियों का, दोनों की त्रुटियों का जो गुणनफल होता है वो हमेशा एच अपॉन फोर पाई से ज़्यादा होता है। फिर इसके बाद आते हैं भैया डी ब्रॉगली, हाइजेनबर्ग। ये त्रुटि का नियम था एक तरीके से बेटा। इन्होंने कहा कि भाई आप लोग क्यों लड़ रहे हो, ये है ना, समझ गए ना, उसको बदल, रूप बदलने में टाइम लगेगा थोड़ा सा, समझ गए ना। लोग हल्ला करने लगे कि हम एक समय में क्या लें, बोले भैया एक समय में एक ही चीज डील करो, ठीक है। तो इस तरीके से फिर यहाँ पर कण प्रकृति आती है और फाइनली जाकर के डुअल नेचर, कौन सी प्रकृति? डुअल नेचर यानी द्वैत प्रकृति। दैत्य नहीं बेटा, एक होता दैत्य खून पीता है जो, और यह है द्वैत्य। कौन सी प्रकृति? द्वैत्य, द्वैत प्रकृति, वही गंगाधरी शक्तिमान है। तो द्वैत प्रकृति लाइट की स्टैब्लिश हुई कि लाइट अपने अपने अलग अलग जैसी जहाँ जरूरत होती है वैसे वहाँ बिहेव करती है। फेयर एंड लवली का एडवर्टाइज देखा? दिखाता है ना, धूप की किरणें आ रही हैं और सुंदरी के गालों में जाके पटाख मारती है, हाँ या ना, हाँ या ना। अब उसको सुंदरी तो कहेंगे भाई, स्वर्ण पंखा तो होती नहीं उसमें, जा करके सीधे उसके कान में गाल पे मारती है और एक स्पॉट बना देती है, हाँ या ना। तो वो जो फीलिंग पकड़ो वहाँ पर, वो जो किरण आती है, वो जो ले करके एक बड़ा सा ब्लॉक लेके आती है पत्थर टाइप का, वो है फोटॉन। क्या है वो? Photon is the bundle of energy, photon is the bundle of, तो वो जो जा करके घलता है वही फोटॉन है। वही क्या है? फोटॉन। वही एक्ट करता है आपके अंदर के पार्टिकल पे और मेटेलिक सरफेस पे। समझ में आया? और जितनी विध्वंसकारी तरंग होगी उसका फोटॉन भी उतना विध्वंसकारी होगा।
सर कोई धूप में खड़ा है उस पर आप कोई फोटोन लगे उसकी एनर्जी बढ़ जाएगी।
हाँ हाँ, नहीं, नहीं बढ़ेगी, ये चीज अलग बात है। अब आप गालों को ले रहे हो सरफेस, किसको ले रहे हो? ये एक बड़ी स्टडी है, जब मैं जो चैप्टर पढ़ाऊँगा तो भैया चैप्टर अभी सबसे पहले अपन पढ़ रहे हैं वेव ऑप्टिक्स। कौन सी ऑप्टिक्स? वेव ऑप्टिक्स है ना, तरंग प्रकाशिकी पढ़ रहे हैं। कहां लिख दिया मैंने तरंग प्रकाशिकी? ये तरंग, तरंग तो बाद में आएगा, ये किरण, हाँ ये किरण प्रकाशिकी अपन, तो यहाँ ये, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट कौन सी प्रकाशिकी बेटा? किरण प्रकाशिकी।
तो सबसे पहले मैं ये पढ़ाऊँगा, इसके बाद मैं आपको क्या पढ़ाऊँगा? तरंग प्रकाशिकी। जब मैं दोनों पढ़ा दूँगा तो दोनों को मैं मिक्स करूँगा, तब मैं आपको क्या पढ़ाऊँगा? कण। हाँ, पहले मैं, पहले मैं आपको ये पढ़ाऊँगा, फिर ये पढ़ाऊँगा, फिर मैं कण प्रकाशिकी पढ़ाऊँगा, और उसके बाद लास्ट में क्या पढ़ाऊँगा? डुअल नेचर। क्या पढ़ाऊँगा? ये हमारी पूरी ऑप्टिक्स है, समझ गए? ये हमारी पूरी ऑप्टिक्स है और तीन चैप्टर में चलेगी। एक में हम पूरे में पढ़ेंगे रे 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 रे, किरण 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 किरण। अगले में पढ़ेंगे तरंग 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 तरंग, समझ में आया? और फिर जो लास्ट वाला आएगा उसमें पढ़ेंगे कण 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 कण, और जब सब पढ़ लेंगे तो लास्ट में पढ़ेंगे dual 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 dual, यानी द्वैत प्रकृति द्वैत प्रकृति द्वैत प्रकृति द्वैत प्रकृति। समझ में आया? कोई दिक्कत? ठीक है, ये हो गया। तो ये है भैया हमारी ऑप्टिक्स का इंट्रोडक्शन। तो अब हम पहला पोर्शन इसका स्टार्ट कर रहे हैं, किरण प्रकाशिकी। और किरण प्रकाशिकी में हम प्रकाश के रास्ते के बारे में बात करेंगे, चलने के तरीके के बारे में बात नहीं करेंगे। हम किसके बारे में बात करेंगे? रास्ते के बारे में बात करेंगे। और प्रकाश जब एक बड़े ब्लॉक से टकराता है तो ये सरल रेखा में आता है और सरल रेखा में जाता है। समझ गए ना? मतलब यहाँ से यहाँ तक भी सरल रेखा है, मतलब इधर आने का भी सरल रेखा है और जाने का भी सरल रेखा है। समझ में आ गया? सरल रेखीय आवागमन, इसको इंग्लिश में बोलते हैं रेक्टिलीनियर प्रोपोगेशन। कौन सा प्रोपोगेशन? रेक्टिलीनियर प्रोपोगेशन। जैसा भी हो, सीधा रास्ता, टक टक। हाँ
पानी में जाते हो उसमें परावर्तित भी होते हो अपवर्तित भी होते
बिल्कुल, पानी में जाकर के परावर्तित भी अपवर्तित भी। देखिए भैया, परावर्तित और अपवर्तित जो है, दो बातें हैं। पानी में जा करके बहुत ही कम पार्ट परावर्तित होगा, बहुत ही कम, और ज्यादातर पार्ट क्या होगा? अपवर्तित। आप बहुत डिटेल में चले गए। याद करिए मैंने पढ़ाया था क्लास क्लास ग्यारहवीं में कि ऊर्जा का कोई भी स्वरूप अगर आकर के किसी मेटल पे गिरता है तो तीन प्रकार की ऊर्जा होती है। एक जो परावर्तित होती है, एक अपवर्तित होती है और एक अवशोषित होती है। याद आया? तो भाई नहीं पढ़े हो कोई बात नहीं। तो भैया अब अपन को ये केवल देखना है कि कौन सा पार्ट, तो अपन को केवल परावर्तित करना है, तो अपन को अपवर्तन वाला पार्ट नहीं देखना है कि कितनी अपवर्तित हो गई, क्योंकि दुनिया का कोई भी तल पूर्ण आदर्श परावर्तक तल नहीं है। अगर मिरर आदर्श परावर्तक, मिरर यानी कि आईना, दर्पण, अगर मिरर आदर्श परावर्तक होता तो धूप में रख देते तो कभी गर्म नहीं होता, क्योंकि आदर्श परावर्तक हो तो तुम्हारा काम है केवल परावर्तित करो, खुद के लिए कुछ जोड़ो मत। हाँ या ना? खुद के लिए कुछ जोड़ो मत।
समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है? भैया तुम खुद एनर्जी ले रहे हो तो तुम काहे के आदर्श परावर्तित हुए? तुम खुद भी तो एनर्जी ले रहे हो, खुद भी तो थोड़ा सा खा रहे हो, हाँ या ना एनर्जी से? तो ये हो गया। तो इसलिए वो एक दूसरा पार्ट है। हमको केवल यहाँ पर प्रकाशिकीय घटनाएँ पढ़नी है। तो आइए देख लेते हैं पूरे तरीके से। चलो भैया घुसे ऑप्टिक्स के अंदर। ये आउटलाइन हो गई, पूरा चैप्टर अभी एक महीने पूरा यही। हाँ ले लो भाई इसका।
परावर्तन मतलब जो टकरा कर वापस
सर इलेवन
अरे आएगा अभी, बहुत डिटेल में आने वाला है।
अपवर्तन मतलब जो उसके अंदर जाता सर थोड़ा अपवर्तन परावर्तन।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बहुत डिटेल में आएगा बेटा। अरे भयंकर डिटेल में आएगा बेटा, एक एक चैप्टर है पूरा, लिखने तो दो, देखो तुम। बस अभी तो मुझे को ये बताओ कि तुम्हें किरण प्रकाशिकी का इंट्रोडक्शन समझ में आया कि नहीं आया। मेन बात क्या है, पार्टिकल का साइज बड़ा होगा, और दूसरा कैसा प्रोपोगेशन, रेक्टिलिनियर, सरल रेखीय। कैसा प्रोपोगेशन, सरल रेखीय। अब सुनो, अब मुझसे ये ना कहना कि सर यहां आया ये टकरा के चला गया, ये कौन सा सरल रेखीय है? अरे भैया यहां से यहां तक क्या है, फिर यहां से यहां तक क्या है, टुकड़ों टुकड़ों में सरल रेखीय है। समझ गए ना? समग्र रूप में मत बोलने लगा कि सरल रेखीय है, समझ गए ना? टुकड़ों टुकड़ों में। अब भैया ना आए टुकड़ा तो लो ठीक है, अब यदि टुकड़ा नहीं भी आएगा तो अपवर्तन होगा, अपवर्तन होगा तो लाइट थोड़ा सा या तो दूर जाएगी या तो थोड़ा सा पास आएगी। बोलो हाँ, पढ़े हो ना आंगनबाड़ी में, अभिलंब से झुक जाती है या अभिलंब से दूर चली जाती है। तो यहां से यहां तक सरल रेखा और फिर नीचे यहां से यहां तक सरल रेखा। चले आगे, चलिए तो भैया देखते हैं क्या क्या पढ़ना है।
सर जहाँ पे अवरक्त किरणें आती हैं वहाँ पे जरूरी नहीं है कि दृश्य प्रकाश किरणें लेकिन जहाँ दृश्य प्रकाश किरणें आती है
हाँ सुनिए भैया, अब हाँ नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं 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 सुनिए मेरी बात सुनिए। हम सनलाइट की बात कर रहे हैं, हमने ऐसा स्टेटमेंट तो दिया नहीं है। हम सनलाइट की बात कर रहे हैं कि सनलाइट से दो रेडिएशन हमारे अर्थ में आते हैं, अवरक्त तीन आते हैं, तीन एक तो सोख लिया जाता है ओजोन की कृपा से, दो अपने काम के आते हैं अवरक्त और दृश्य। दृश्य की वजह से हम देख पाते हैं और अवरक्त हमारे अंदर गर्मी पैदा कर दी है। अगर कोई ऐसी लेयर हो जाए कि अवरक्त ना आए, भाई साहब अंटार्कटिका बन जाएगी पूरी पृथ्वी।
यस
समझ गए ना? एक महीने में हम सब मर जाएंगे, विनाश हो जाएगा, इतनी ठंडी पड़ जाएगी, हर जगह कश्मीर होगा। समझ गए ना? पहले दो दिन तक तो बड़ा मजा आएगा, फिर
सर लेकिन अगर अवरक्त नहीं आएंगी तो तापमान नियत बना रहेगा ना, ठंडा भी नहीं होगा।
नियत नहीं बना रहेगा, बहुत जल्दी से कम होगा बेटा। अर्थ अपनी पूरी एनर्जी बाहर की तरफ लौटा देगी।
दृश्य तो
समझ गए ना? अरे आन दो, आन दो दृश्य, प्रहलाद वाला सीन है, बैठे रहोगे गर्मी नहीं लगेगी।
सर जैसे अपन डेली बल्ब यूज करते हैं उससे भी अवरक्त निकलता है।
बिल्कुल आती है, बिल्कुल आती है। जो, जो चीज गर्मी दे उसमें अवरक्त है।
सर
आपके शरीर में ब्लड दौड़ रहा है तो भी अवरक्त, गर्मी निकल रही है,
सीधा तो अब
हाँ गर्मी है मतलब अवरक्त है।
सर अब ह्यूमन इतनी टेम्परेचर।
जाएगा कि तापमान इतना थोड़ा होगा।
सर एक चीज़ है।
नहीं है। आप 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 सर्च कर लेना इसको। इसको आप सर्च करिएगा कि अगर अवरक्त रेडिएशन खत्म हो जाए या ग्रीन हाउस प्रभाव होना बंद हो जाए तो क्या हालत होगी? जो कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए इतनी प्रॉब्लमेटिक है, वो कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए बहुत उपयोगी भी है।
यस
समझ में आया? जो कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए बहुत प्रॉब्लमेटिक है, वो कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए बहुत उपयोगी भी है। अगर वो ही ना रहे तो ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट ना हो, पूरी अर्थ की जो एनर्जी है वो अंदर अंदर टकराए ना, वो सीधे बाहर निकलेगी और अर्थ जल्दी से ठंड हो जाएगी। क्या हो जाएगी? ठंड हो जाएगी। आ गई भैया मेरी बात समझ में?
सर एक चीज़ है।
चलिए हाँ।
एक स्थिति मतलब बनाते हैं कि ना तो अवरक्त किरण जितनी आ गई वो आ गई ना आ पाए या ना जा पाए अंदर।
आ गई। हाँ हाँ।
वही।
ना आ पाए और ना किसी प्रकार की किरण नहीं कि दृश्य आ जाए, ओनली अवरक्त आ जाए।
अंदर बाहर। ओनली अवरक्त। नहीं सर मतलब एक स्थिति है कि जितनी आ गई वो रही आ
सर जैसे अभी आ रही है।
हाँ
जो आ रही है वो नहीं आ पाए।
हाँ।
जो अंदर की है वो बाहर भी नहीं जा पाए।
जो अंदर की किरणें हैं वो बाहर ना जा पाए तो टेम्परेचर जो है यूनिफॉर्म बना रहेगा।
सर बढ़ेगा नहीं।
टेम्परेचर जो है यूनिफॉर्म, बाहर की आ नहीं पाएँगी तो कैसे बढ़ेगा बेटा?
सर जो है वही तो बार बार परावर्तित
हाँ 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 ठीक है, मगर आदर्श स्थिति में थोड़ा ना ग्रीन हाउस प्रभाव है।
आएँगी ना।
ग्रीन हाउस प्रभाव आदर्श स्थिति में थोड़ा ना है, कहीं पर कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन ज़्यादा है, कहीं पर उत्सर्जन कम है, पोल्स पर बिल्कुल ना के बराबर है, वहाँ इंडस्ट्री थोड़ा ना है ध्रुवों पर। ठीक है, तो यदि आपका कांस्टेंट रहेगा, कांस्टेंट यदि रहेगा तो टेम्परेचर आपका कांस्टेंट रहेगा।
धीरे धीरे जहाँ किरण टकराएगी वहाँ अपनी थोड़ा सी ऊष्मा दे।
हाँ, मगर सुनो ना, ये भी तो समझो भैया, आपने कह दिया कि निश्चित है। सुनो भाई साहब, अब मान लो ये किरण टकरा करके गई, वापस आई, आ गई। अब वापस आने के बाद में इसने इसको थोड़ा हीट किया, अब हीट किया, कुछ हीट इसने बाबा बाहर निकाली, बोलो हाँ, और कुछ हीट कहाँ जाएगी? अंदर। तो ये हीट का लॉस हो रहा कि नहीं हो रहा है? अंततः फाइनली ये थोड़ी थोड़ी हीट टकराते टकराते जो अंदर अवशोषित हुई है वो जा करके अंदर समाहित होती जाएगी, किसी और हिस्से में चली जाएगी। मगर रहना आपको कहाँ है? भूपर्पटी पे, बाहर रहते हो ना, तो हीट कहाँ चाहिए? बाहर चाहिए कि अंदर चाहिए? ये प्रॉब्लम हो जाएगी। ठीक है ना।
सर कश्मीर साइड ठंडी बढ़ती तो वहाँ कार्बन डाइऑक्साइड
देखिए ऐसा आप अगर वहाँ पर बहुत ज्यादा उत्सर्जन करने लगोगे तो देखिए सीधी बात है कि आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट स्ट्रिक्ट एक्शन लेती है कि जिन जगहों पर आपके एरियाज हैं टूरिज्म के, वहाँ पर आप इंडस्ट्रियलाइजेशन और डिफॉरेस्टेशन, मतलब जंगलों को ना काटें और इंडस्ट्री ना बिठाएँ। बोलो हाँ या ना? लेती है ना? कारण बेटा यही है, अगर आप वहाँ पर भी इंडस्ट्रियलाइजेशन कर दोगे वो तबाह हो जाएँगे। क्या हो जाएँगे? तबाह हो जाएँगे। क्लियर हो गया जी? यस। चलिए समय हो गया, ठीक है। तो कल से हाँ।
ठंड के समय में बोर के पानी जो गर्म हो।